निर्णे न लेने के बहाने साइकोमेट्रिक एनलेसिस के बाद सामने वाली व्यक्ति की फिजिकल इनर्जी लेवल अगर ज़्यादा हो तो मैं उस व्यक्ति को रोज एक घंटा फिजिकल एक्जरसाइज करने या फिर कोई भी खेल खेलने की सलहा देता हूँ इस पर अपनी उम्र की 40 भी पार कर चुके लोग जरूर ये सवाल करेंगे हर दिन का शेडूल इतना व्यस्त होता है कि एक्जरसाइज के लिए कब समय निकाले हम शाम को काम से लोड़ते वक्त इतना थक जाते है कि एक्जरसाइज के लिए एक्स्ट्रा एनरजी कहां से लाए हम मैं उनसे कहता हूँ आप आपकी एनरजी पूरी तरह से इस्तमाल नहीं करते इसलिए थक जाते हैं और सिर्फ ठकते नहीं है बलकि बेजान हो रहे हैं टाइट शेडूल तो सबका होता है इसलिए आप जग से निराला कुछ कर रहे हैं और इस दुनिया में सिर्फ एक आप ही है जो काम के बोज़ के तले दबे हैं ऐसा समझने के बिल्कुल जरूरत नहीं है अगर मैं 69 साल में 16-18 गंटों तक काम करके भी जिम जाना मैनेज कर सकता हूँ तो आप लोगों को 40 की उम्रों में क्या दिक्कत है आप शरीर से नहीं मन से ठक जाने के कारण आपकी शारीरिक शमता दिन बदिन घटती जा रही है जिसके परिणाम स्वरूप आपके शाधी शुदा जीवन में भी आप ही के द्वारा तनावभरी स्थिति का निर्माण होता रहेगा आप बहाने बाजी कर रहे हैं आपके टाइट शेडूल की जो की सीधे साधे एक छुपा रास्ता है आपकी कमजोरी छुपाने का और फिर इन सब को जब मैं बताता हूँ कि मैं किस प्रकार मेरी इनरजी पूरे अभ्यास के साथ चैनलाइज करता हूँ उसके पश्चार ये लोग जो जो मैंने बताया वो सब कुछ करने की ठान लेते है और उसके अनुसार सारी चीजे आचरन में लाते है जिसके कारण वश उनको उम्मीज से ज़्यादा और अच्छे परिणा मिलने चालो हो जाते है फिर उनको मन ही मन में इस बात का एसास होता है कि आज तक उन्होंने दिये सब कारण गलत ही थे क्योंकि वो सिर्फ निर्णे न लेने के बहाने जो थे